Hey what's up guys, we are back to another video. Guys आज से मैंने कुछ दिनों पहले अपने कम्युनिटी टैब पे एक पोस्ट किया था QnA episode 2 के रिगार्डिंग। तो उस पोस्ट के नीचे गाइस आप में से काफ़ी सारे लोगों के काफ़ी सारे कमेंट्स आए। तो इस वीडियो में मैंने उनमें से जो इंपॉर्टेंट कमेंट्स थे वो पिक किए हैं एंड आपको इस वीडियो में उन कमेंट्स का रिप्लाई देने वाला हूँ, उन क्वेश्चंस का आंसर करने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। सो गाइस चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है वो पूछा है नोविन साहू ऑफिशियल ने। ये पूछते हैं poco M3 में Mi dialer and message app officially कब आएगा या अनऑफिशियली कैसे इंस्टॉल करें without ROM change and without root. तो यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन है इसमें टू पार्ट्स हैं, तो मैं जो सेकंड पार्ट है उसका आंसर आपको पहले देता हूँ। तो देखो, आप unofficially Mi dialer and Mi message app जो है उसको आप इंस्टॉल तो कर सकते हो, बट वो वर्क नहीं करेगा जब तक आप आपके डिवाइस का जो बूट लोडर है उसको अनलॉक नहीं करते एंड रूट नहीं कर लेते अपने डिवाइस को। पहले ही बता दूं, विदाउट रूट के आपके में वर्क नहीं करने वाला है। मैंने भी ट्राई किया था, मैंने भी काफ़ी सारी ट्रिक्स लगाई थी, बट MIUI का जो डायलर है वो वर्क नहीं करता है। जब तक ऑफिशियली नहीं आ जाएगा तब तक वर्क नहीं करेगा। तो अभी बात आती है कि ऑफिशियली कब आएगा, तो इसका मैं आपको आंसर दे दूंगा। देखो, पहले तो कोई चांस नहीं बनना था और कोई न्यूज भी नहीं आ रही थी MIUI की तरफ से, बट जब से लॉन्च हुआ है Poco X5 Pro तब से गाइस चांसेस बढ़ गए हैं, because जो Poco X5 Pro launch हुआ है ना वो MIUI 14 पे लॉन्च हुआ है एंड उसमें गाइस आपको मैं बता दूं MIUI का डायलर मिलता है। जी हाँ गाइस, MIUI का ऑफिशियल डायलर दिया गया है और गूगल का जो स्टॉक डायलर है वो नहीं दिया गया है। तो इसका मतलब गाइस ये है कि इन फ्यूचर जब Poco M3 या फिर किसी भी Poco के अदर डिवाइस में MIUI 14 का अपडेट आएगा तब उसमें गाइस आपको MIUI का ऑफिशियल डायलर देखने को मिलेगा। जी हाँ गाइस, हो सकता है जब MIUI 14 आए तब आपको ना मिले Mi dialer, लेकिन उसके बाद Upcoming Updates में आपको डायलर मिल जाएगा। ये बात गाइस ऑलमोस्ट कंफर्म है, मैं बता दूं। बाकी poco वालों का या Xiaomi वालों का कोई भरोसा नहीं है, वो दें दे दें ना दें तो पता नहीं, बट गाइस चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं और प्रॉबेबली गाइस आपको MIUI का ऑफिशियल डायलर मिल जाएगा। गाइस जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है वो पूछा है वाहिद पटेल ने। ये पूछते हैं Poco M3 four G B RAM variant का ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन का प्लीज़ बता दो भाई, कैसे भी बता दो। तो मैं आपको बता दूं ये जो फीचर है ना app opening and closing animation का, ये ना तो four G B RAM variant users को मिला है, ना ही six G B RAM variant users को मिला है। ये ऑफिशियली फीचर दिया ही नहीं गया उनकी तरफ से। ये आप आपका जो Poco लॉन्चर है ना 4.0 जो Poco लॉन्चर है उसको आप अपने डिवाइस में इंस्टॉल करते हो तब उसमें आपको ये फीचर मिलता है, but only six G B RAM variant users को मिलता है। Four G B RAM variant users अगर अपने डिवाइस में Poco launcher 4.0 install भी कर लें तो भी वो फीचर नहीं मिलता है। तो four G B RAM variant users को कैसे मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो मैं आपको बता दूं अभी Poco लॉन्चर का एक सर्वे चल रहा है जिसमें जो Poco लॉन्चर में क्या कुछ बग्स आपको फेस करने पड़ रहे हैं तो उसके रिगार्डिंग आप अपना फीडबैक दे सकते हो एंड क्या कुछ इंप्रूवमेंट चाहते हो तो वो भी आप दे सकते हो, अपने थॉट्स शेयर कर सकते हो, क्या कुछ इंप्रूवमेंट होनी चाहिए, क्या कुछ न्यू फीचर्स ऐड होनी चाहिए Poco लॉन्चर में। गाइस मैं आपको बता दूं कुछ भी आप अपना जो है शेयर करो ना करो, आपने वहाँ पे जाके इतना लिख देना है कि हमारे पास poco M3 का फोर जी बी रैम वाला वेरिएंट है एंड हमें app opening and closing animation का फीचर नहीं मिला है, तो प्लीज़ उसे एनेबल कर दीजिए। तो मे बी गाइस उनका मूड बदल जाए, जो four G B RAM variant users है उनको अब फीचर ये अभी तक नहीं दिया है, तो वो जो है नेक्स्ट अपडेट्स में जाके poco लॉन्चर के दे दिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है सुशांत कुमार की तरफ से, ये कहते हैं भाई poco लॉन्चर में डायनामिक विजिट्स कैसे लगाएं, इस पर वीडियो बनाओ और आपके पास भी poco M3 है, I am your follower. Thank you bro मुझे फॉलो करने के लिए। एंड इसके ऊपर मैं वीडियो जल्दी लाऊंगा, तो वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी हमारे चैनल पे। Thank you so much आपके प्यार एंड सपोर्ट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आया प्रेम की तरफ से, poco M3 में अपडेट कब तक आएगा MIUI 13 का पब्लिकली? देखो पब्लिकली MIUI 13 का अपडेट poco M3 के लिए ऑलरेडी सभी रीजन्स के लिए रिलीज हो चुका है, ओनली इंडोनेशियन रीजन रह गया है, उसको भी जल्दी मिल जाएगा। बट मुझे नहीं लगता कि आप इंडोनेशियन रोम यूज कर रहे होगे बिकॉज आपने हिंदी में लिखा है, तो ऑलरेडी सबके लिए रिलीज हो चुका है अपडेट। चाहे ग्लोबल रीजन की बात कर लूँ, चाहे मैं यहाँ पर इंडियन रोम की बात कर लूँ या फिर अदर रोम्स की बात कर लूँ, है ना। तो अगर आपको अपडेट अभी भी नहीं मिला है, कोई प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ रही है या फिर कोई इशू हो गया है जिसकी वजह से आपको अपडेट नहीं मिला है, तो आपको मैं बता दूं कि आप आपके डिवाइस को मैनुअली भी अपडेट कर सकते हो। जी हाँ, मैनुअली अपडेट कर सकते हो। बस आपको जो रोम है उसको डाउनलोड करना है अपने डिवाइस में, देन आपको मैनुअली फ्लैश करना है अपडेटर के थ्रू एंड आपका स्मार्टफोन अपडेट हो जाएगा। इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, तो आपने अगर वो वीडियोस वॉच नहीं की तो वॉच कर लेना, लिंक इन डिस्क्रिप्शन आपको प्रोवाइड कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है चंद्रकांता हतेई हितेई की तरफ से, सॉरी अगर मैंने आपका नेम गलत प्रोनाउंस किया हो तो। भाई poco M3 में MIUI 13 के बाद भी साइड बार ऑलवेज ऑन का ऑप्शन आया ही नहीं मेरा, और स्प्लिट स्क्रीन भी नहीं हो रहा है एंड फ्लोटिंग विंडो में मेरे बहुत सारे ऐप नहीं आ रहे हैं, जबकि बहुत सारे ऐप मेरे फ्रेंड के डिवाइस में चल रहे हैं, प्लीज़ कुछ बताओ। तो मैं आपको बता दूं, आपको जो side bar and floating window को लेकर जो प्रॉब्लम आ रही है, तो आपकी जो वो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी जब आप आपकी जो मी सिक्योरिटी एप्लीकेशन है उसको अपने डिवाइस में अपडेट कर लोगे। तो आपको उसको अपडेट कर लेना मैनुअली। लेटेस्ट सिक्योरिटी एप्लीकेशन के लिंक मैं आपको अपने telegram channel पे प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहाँ से आप इंस्टॉल कर लेना, देन आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। बाकी रही बात यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन की, तो मैं आपको बता दूं आपके पास I think four G B RAM वाला वेरिएंट होगा, इसीलिए ये जो स्प्लिट स्क्रीन है वो आपके में शो नहीं कर रहा है। तो मैं आपको बता दूं आपने क्या करना है, आपको एक एप्लीकेशन के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर अपने telegram channel पे भी प्रोवाइड करा दूंगा। क्विक सेटिंग्स नेम है, बाकी आप प्ले स्टोर पे भी जाके सर्च करोगे तो आपको एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो आपको उसको इंस्टॉल कर लेना है। देन अंदर एप्लीकेशन के आपको एक ऑप्शन मिलता है स्प्लिट स्क्रीन का, उस पर आप उसको क्लिक कीजिए। तो उस ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिए एंड स्प्लिट स्क्रीन को इनेबल कर लीजिए। तो आपको क्या होगा कि आपके जो डिवाइस है उसके कंट्रोल सेंटर में एक टॉगल आ जाएगा स्प्लिट स्क्रीन का, है ना। तो उस टॉगल को आप इनेबल कर लीजिए अपने डिवाइस में।
देन आपने क्या करना है, आपका जो डिवाइस है उसमें स्प्लिट स्क्रीन का जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा था, तो वो अब आपके में टॉगल आ चुका है। एंड अब आपके डिवाइस में जो फीचर है स्प्लिट स्क्रीन का वो वर्क करने लगेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो स्प्लिट स्क्रीन का फीचर ईजिली वर्क कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। एक काम और कर लेना आप लोग, जो क्विक सेटिंग्स जो एप्लीकेशन मैंने इंस्टॉल करवाई थी उसको अपने रिसेंट बार में ना लॉक कर लेना। इससे क्या होगा कि जब भी आप गलती से भी सारी जो रिसेंट बार की जो ऐप है उनको क्लियर कर देते हो तो गलती से भी आपकी जो ऐप है क्विक सेटिंग्स वो क्लियर नहीं होगी एंड वो प्रॉपरली वर्क करती रहेगी, है ना। तो स्प्लिट स्क्रीन का फीचर आपके में वर्क करता रहेगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं फेस करनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आया कैशबैक जोन की तरफ से, poco M3 को MIUI 13 अपडेट देने के बाद क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रहा है और उससे बचने के लिए क्या करें, उसके बारे में कुछ बताएं। पॉजिटिव साइड देख लिया poco M3 का, लेकिन नेगेटिव साइड के बारे में थोड़ी बात कर लो ब्रदर। तो कैशबैक जोन भाई, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो भी प्रॉब्लम्स मुझे फेस करनी पड़ रही हैं, सबसे पहले तो जो बैटरी है काफ़ी कम हो गई है, बैटरी बैकअप काफ़ी कम चल रही है, पहले ही मैंने ऑलरेडी फुल रिव्यू वीडियो में बताया हुआ है। देन सेकंड जो प्रॉब्लम आ रही थी मुझे सबसे बड़ी कि जो मेरा डिवाइस था अपडेट के बाद वो ऑटोमेटिकली बूट होने लगा था, काफ़ी देर तक बूट होता रहा था, एक आध घंटे तक। देन ऑटोमेटिकली जो डिवाइस है वो वर्क करने लगा था, ऑटोमेटिकली मेरा जो डिवाइस है ऑन हो गया था, है ना। तो ये प्रॉब्लम आई थी। इसके अलावा गाइस जब भी आप आपके डिवाइस में सनलाइट में अपने डिवाइस को यूज करते हो तो आधा एक घंटा चलने के बाद जो हीट है ना काफ़ी ज़्यादा होने लगता है एंड उसकी वजह से लैग भी होने लगता है। तो ये भी प्रॉब्लम गाइस अपडेट के बाद मुझे फेस करनी पड़ी। इसके अलावा गाइस मेरे को कोई और प्रॉब्लम यहाँ पर अपडेट में फेस नहीं करनी पड़ रही। कैमरा बिल्कुल ठीक है, कैमरा डेड नहीं हुआ है, वाईफाई इशू नहीं आ रहा है मुझे, अदर कोई भी प्रॉब्लम मुझे फेस नहीं करनी पड़ रही। तो मैं फेक वीडियो गाइस नहीं बना सकता हूँ, झूठ नहीं बोल सकता हूँ, है ना। जो प्रॉब्लम्स मुझे फेस करनी पड़ रही है वही मैं आपको बता सकता हूँ। एंड इसके अलावा काफ़ी सारे यूट्यूबर हैं कि झूठ बोल देते हैं कि यार मेरे को कैमरा डेड हो गया मेरा, या मेरे में अदर कोई फीचर वर्क नहीं कर रहा है, या मतलब काफ़ी सारे मतलब ऐसे ही झूठ बोल देते हैं। बट यार जब मेरे को प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ रही है, मेरा सब कुछ एकदम अच्छे से प्रॉपरली वर्क कर रहा है मेरे डिवाइस का, तो मैं झूठ नहीं बोल सकता हूँ, है ना। बाकी जो बूटिंग प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो गई थी। देन मेरा जो डिवाइस है एकदम प्रॉपरली वर्क कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम मुझे उस दिन के बाद से फेस नहीं करनी पड़ रही है। बाकी आपको कोई प्रॉब्लम अगर फेस करनी पड़ रही है तो आपको जो फीडबैक ऐप दी हुई है तो उसके थ्रू आप फीडबैक दे सकते हो एंड जो नेक्स्ट अपडेट आएगा तो उसमें जो प्रॉब्लम है आपकी वो फिक्स हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आया पवित्र मंडल की तरफ से, poco M3 में MIUI 15 आएगा? यार अभी MIUI 14 नहीं मिला, आप 15 पे पहुंच गए, बट चलो कोई नहीं, आपका क्वेश्चन है तो मैं आपको आंसर दे देता हूँ। वैसे मैंने इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में बात की हुई है, आई थिंक आप वीडियोस कंप्लीट वॉच नहीं करते हो मेरी, है ना, बट चलो कोई नहीं, मेरा काम है आपको आंसर देना तो मैं आपको दे देता हूँ। तो मैं आपको बता दूँ MIUI 15 का जो अपडेट है वो नहीं मिलेगा आपको, MIUI 14 का अपडेट लास्ट होगा। बाकी उसके बाद आपको सिक्योरिटी पैच के अपडेट्स मिलते रहेंगे, MIUI 15 का अपडेट आपको नहीं मिलेगा। बाकी यार पता नहीं यार poco वालों का कब मूड बदल जाए और आपको अपडेट दे दे आपको खुश करने के लिए, तो वो एक अलग बात है। बाकी चांसेस काफी कम है, तो आप होप मत रखना MIUI से कि आपको MIUI 15 का अपडेट मिलेगा। अगर उनका मन किया तो आपको दे देंगे, अदरवाइज चांसेस बहुत कम है आपको MIUI 15 का अपडेट नहीं मिलेगा। सो गाइस ये था QnA episode 2। I hope कि आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिले गए होंगे। बट अगर आप में से किसी का क्वेश्चन मुझसे मिस हो गया, मैं पिक नहीं कर पाया हूँ, so sorry for that. Next Q and A session में उसको भी पिक कर लेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। सो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks for watching and bye.